Namaskaram. अब हम पढ़ते हैं Dobereiner's Triads. देखिए, एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने के लिए अलग-अलग साइंटिस्टों ने अलग-अलग प्रयास किए, ठीक है। तो सबसे पहले हम डोबेराइनर के बारे में पढ़ते हैं कि इसने कैसे एलिमेंट्स को क्लासिफाई किया। In the year 1817, John Wolfgang Dobereiner, a German chemist, tried to arrange the elements with similar properties into groups. कि 1817 के साल में जॉन वोल्फगैंग डोबेराइनर नाम के एक जर्मन केमिस्ट ने, ये एक जर्मनी का साइंटिस्ट था, इसने क्या किया, एलिमेंट्स को ग्रुप्स में क्लासिफाई करने की कोशिश की। कैसे कि विद सिमिलर प्रॉपर्टीज, कि जिन जिन एलिमेंट्स के गुण मिलते थे उनको एक एक ग्रुप में डालने की इसने कोशिश की। He identified some groups having three elements each. इसने क्या किया, कुछ ग्रुप्स बनाए, यानी इसने तीन तीन एलिमेंट के ग्रुप बनाए, तीन तीन एलिमेंट के ग्रुप बनाए, इसलिए उनको ट्रायड्स भी कहते हैं। इसको ट्रायड्स कहते हैं, हिंदी में बोलते हैं डोबेराइनर के त्रिक, या इंग्लिश में Dobereiner's triads. So he called these groups triads. उसने क्या किया, तीन तीन एलिमेंट के ग्रुप बनाए और ग्रुप का नाम दिया triad. Dobereiner showed that when the three elements in a triad were written in the order of increasing atomic masses, कि डोबेराइनर ने कहा कि जब हम एक ट्रायड के अंदर जो तीन एलिमेंट लेते हैं उनको उनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं, ठीक है, यानी कि अगर आपके पास मान लो तीन एटम है, सपोज जैसे तीन एलिमेंट हैं, जैसे ये लगा लो मान लो कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बेरियम, सपोज अभी हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं, मान लो सपोज ये ट्रायड है मान लो, तो इनके आपने क्या किया, इनको आपने एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में रख दिया। जैसे कैल्शियम का है 40.1, स्ट्रोंटियम का है 86, 87.6, बेरियम का है 137.3। मतलब आपने क्या किया, एक ट्रायड को उसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनको उनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में जब आप लिखते हो तब, तब क्या होता है, The atomic mass of the middle element was roughly the average of the atomic masses of the other two elements. कि क्या होता है, जो मिडल का जो एलिमेंट होता है उसका जितना एटॉमिक मास होता है वो किसके इक्वल होता है, जो दो दोनों बचे पहला और तीसरा उनके एटॉमिक मास के एवरेज के बराबर होता है। आया समझ में? एक बार और रिपीट करता हूं कि अ, चलो मैं अभी इसको का, का, कागज पे लिख कर दिखाता हूं कि क्या कहना चाह रहा है डोबेराइनर।
देखिए डोबेराइनर क्या कहता है, मान लो तीन एलिमेंट है, मान लो ए बी सी, तीन एलिमेंट है। इन तीनों एलिमेंट को आप उनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में रख दीजिए। मान लो ए का एटॉमिक मास है मान लो दस है, ठीक है। मान लो बी का एटॉमिक मास है, चलो मान लो बीस है, सी का है तीस है, ठीक है। दूसरी बात क्या कहता है कि अगर आप इनको ऐसे इस ऑर्डर में रखते हो तो जो बीच वाला जो एलिमेंट है उसका जितना एटॉमिक मास है वो पहले और तीसरे के एटॉमिक मास का एवरेज के इक्वल होता है, लगभग अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है। तो देखो इनका एवरेज, इनका इक्वल निकालो, एवरेज निकालो, ए का टेन प्लस सी का थर्टी है ना, कितना हो गया फोर्टी। इसका एवरेज निकालो फोर्टी बाय टू यानी ट्वेंटी, तो देखो ट्वेंटी के इक्वल है, ठीक है। ओहो दिखा नहीं, देखो ट्वेंटी के अराउंड है। एक बार और बता रहा हूँ कि डोबेराइनर ने क्या कहा कि उसने तीन तीन एलिमेंट के ग्रुप बनाए, फिर उसने क्या कहा कि इन तीनों एलिमेंट को आप उनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कीजिए। फिर आप क्या देखते हो कि जो मिडिल वाला जो एलिमेंट है उसका एटॉमिक मास पहले और तीसरे के एटॉमिक मास के एवरेज के अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है, ठीक है। जैसे बीस है ना, इसका अगर मान लो ट्वेंटी पॉइंट वन भी हो सकता था, नाइनटीन पॉइंट फाइव भी हो सकता था, मतलब एवरेज अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है। आया समझ में? अब इसको हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। For example take the triad consisting of lithium, sodium and potassium with the respective atomic masses 6.9, 23.0 and 39.0। अभी मैं इसको कॉपी पे करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। पहले हम पढ़ लेते हैं पूरा, फिर करके देखते हैं। कहते हैं आप ना एक ट्रायड ले लो जिसमें तीन एलिमेंट हैं, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है। उनका एटॉमिक मास है लिथियम का 6.9, सोडियम का 23.0, पोटेशियम का 39.0। What is the average of the atomic masses of lithium and potassium? कि अब लिथियम और पोटेशियम का आप उनके एटॉमिक मास का एवरेज निकालो। How does this compare with the atomic mass of sodium? कि अब उस एटॉमिक मास को सोडियम के साथ कंपेयर कीजिए। तो अभी हम इसको करके देखते हैं।
देखिए ये हमने उस ट्रायड को लिख लिया, लिथियम लिख लिया, सोडियम लिख लिया, पोटेशियम लिख लिया। अब कहता है कि आप लिथियम और पोटेशियम का, इनके एटॉमिक मास का एवरेज निकालो। तो एवरेज निकालते हैं, 6.9 प्लस 39.0, ये कितना हो गया, ये हो गया 45.9। ठीक है, अब 45.9 का एवरेज निकाल लो, 2 से डिवाइड कर दो, ये आ गया 22.95, आ गया 22.95। क्या कहता था, अब कहता है इसका आप सोडियम के एटॉमिक मास के साथ कंपेयर कीजिए, तो सोडियम का एटॉमिक मास 23 है और इनका एवरेज निकला 22.95। तो देखो 22.95 क्या है, एवरेज अप्रोक्सीमेटली 23 के करीब ही है, सिर्फ 0.05 का डिफरेंस है। कितना, सिर्फ 0.05 का डिफरेंस है, बहुत छोटा सा डिफरेंस है। तो यानी कि क्या है यहाँ पर, डोबेराइनर का ये ट्रायड है। तो डोबेराइनर का ट्रायड ये प्रूव भी हो रहा है। देखो लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, तो बीच वाले का एटॉमिक मास, बाकी जो दो बचे हैं उनके एटॉमिक मास का एवरेज का, उनके एटॉमिक मास के एवरेज के इक्वल होता है अप्रोक्सीमेटली। तो देखो इन दोनों का हमने मास का एवरेज निकाला 22.95 और इसका 23 है, तो देखो अप्रोक्सीमेटली इक्वल है ना, है ना। तो इस तरह से डोबेराइनर ने ट्रायड बनाए थे। तो ये, ये भी क्या है, एक डोबेराइनर का ट्रायड है। आगे पढ़ते हैं, given below table 5.1 are some groups of 3 elements. के नीचे हमने टेबल 5.1 में कुछ ग्रुप्स बना रखे हैं तीन तीन एलिमेंट के। तो यहाँ पर तीन ग्रुप हैं, देखो group A, group B, group C, उनके एटॉमिक मास भी लिख रखे हैं। <clears throat> These elements are arranged downwards in order of increasing atomic masses. तो इनको क्या कर रखा, इनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख रखा है। देखो हाँ जी लिख रखा है। Can you find out which of these groups form Dobereiner's triads? क्या आप बता सकते हो इनमें से कौन सा ग्रुप है जो डोबेराइनर का ट्रायड बनाता है? ठीक है, तो अब हम इस अब अब हम इसको कॉपी पे करके देखेंगे कि कौन कौन सा ग्रुप है जो इनमें इनमें से डोबेराइनर के ट्रायड बनाता है। तो ये देखिए हमने ये फर्स्ट ग्रुप लिख रखा है, इसमें है नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक। नाइट्रोजन का एटॉमिक मास 14.0, फास्फोरस का 31.0, आर्सेनिक का 74.9। तो हम डोबेराइनर का ट्रायड है कि नहीं इसको जानने का एक एक तरीका है क्या कि आप पहले और तीसरे के एटॉमिक मास का एवरेज निकाल लो। अगर वो एवरेज बीच वाले के एटॉमिक मास के इक्वल आता है या इक्व, या उसके इक्वल के अप्रोक्सीमेटली इक्वल आता है, तो आसपास आता है, तो तो वो क्या है, डोबेराइनर का ट्रायड है। अगर ऐसा नहीं है तो वो डोबेराइनर का ट्रायड नहीं है। तो करके देखते हैं, हम करते हैं पहले और तीसरे का एवरेज निकालते हैं। तो 14.0 प्लस 74.9, इनका अगर हम ऐड करते हैं तो आता है 88.9। अब 88.9 का एवरेज निकालो, क्योंकि दो का है तो दो का एवरेज टू से डिवाइड कर देंगे, तो टू से डिवाइड करते हैं तो कितना आता है 44.45। तो इनका एवरेज कितना आ गया, इनका एवरेज आ गया 44.49, ठीक है। और लेकिन बीच वाले का एटॉमिक मास कितना है 31, तो इसके ना तो इक्वल है ना ही उसके आसपास है, अप्रोक्सीमेटली इक्वल भी नहीं है, तो इसलिए ये डोबेराइनर का ट्रायड नहीं है। ये देखिए, ये अगला ग्रुप हमने लिखा है ग्रुप बी, इसमें है कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बैरियम। देखिए इनका एलिमेंट का सिंबल होता है यानी निशान, इनका फुल पूरा नाम है कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बैरियम। आगे हम पढ़ेंगे भी, जब आगे जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पढ़ेंगे तो आप देखोगे अलग अलग सिंबल, अलग अलग नाम। तो कैल्शियम का एटॉमिक मा, एटॉमिक मास होता है 40.1, स्ट्रोंटियम का 87.6, बैरियम का 137.3। अब हम ये पता लगाते हैं कि ये डोबेराइनर का ट्रायड है या नहीं। तो क्या करोगे, पहले पहले और तीसरे का क्या करो, आ, इनका एवरेज निकालो, इनके एटॉमिक मास का 40.1 प्लस 137.3, इनको जब आप ऐड करते हो तो आता है 177.4। अब 177.4 का आप एवरेज निकालो, तो 2 से जब डिवाइड करते हो एवरेज निकालते हो, एवरेज आता है 88.7। तो देखिए एवरेज कितना आया 88.7, और बीच वाले का एटॉमिक मास कितना है 87.6। तो अब क्या होना चाहिए था, या तो वो एवरेज के इक्वल आ जाए या एवरेज के आसपास आ जाए। तो देखो 88.7 और यह है 87.6, तो क्या है इक्वल तो नहीं है बट आसपास तो है, यानी अप्रोक्सीमेटली इक्वल है, यानी लगभग लगभग बराबर है। तो इसलिए ये क्या है, ये जो क्या है, ये एक डोबेराइनर का ट्रायड है। तो yes it is a Dobereiner's triad. तो ये हमने लिख लिया है ग्रुप सी। ग्रुप सी में तीन एलिमेंट हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। क्लोरीन का एटॉमिक मास है 35.5, ब्रोमीन का है 79.9, आयोडीन का है 126.9। अब हम पता लगाते हैं कि ये डोबेराइनर का ट्रायड है या नहीं। तो क्या कीजिए, पहले और तीसरे का एवरेज निकाल लीजिए।
तो 35.5 प्लस 126.9, ठीक है। अब इनको आप ऐड करते हो तो ऐड करने का बाद आता है 162.4। अब इस एवरेज निकाल रहे हैं हम क्योंकि, तो 162.4 को 2 से डिवाइड कर दो, एवरेज निकल जाएगा, कितना आएगा 81.2। तो यहाँ एवरेज आया है 81.2। और ब्रोमीन का एटॉमिक मास है 79.9। तो देखो यहाँ इसका एटॉमिक मास एवरेज के बराबर है कुछ कुछ, देखो कितना 81.2 और ये कितना है 79.9। तो थोड़ा सा ही डिफरेंस है, 1 पॉइंट समथिंग का कुछ डिफरेंस है। तो यानी कि ये एवरेज के अप्रोक्सीमेटली इक्वल है। तो इससे भी प्रूव हो जाता है कि ये क्या है, एक डोबेराइनर का ट्राइड है। तो आपको समझ में आया कि ये कै-, कैसे हमने पता लगाया कि ये डोबेराइनर के ट्राइड हैं या नहीं। तो आगे बढ़ते हैं। तो देखो इसमें हमने समझ में ना, ये डोबेराइनर का ट्राइड नहीं था, ग्रुप बी भी ट्राइड था और ग्रुप बी सी भी डोबेराइनर का ट्राइड था। You will find that group B and C form Dobereiner triad, कि आप देखोगे कि ग्रुप बी और सी डोबेराइनर का ट्रायड बनाते हैं। Dobereiner could identify only 3 triads from the elements known at that time, कि उस टाइम पर जितने एलिमेंट अवेलेबल थे, जितने एलिमेंट को वैज्ञानिक जानते थे, उसमें से डोबेराइनर सिर्फ 3 ट्रायड ही बना पाया। कौन से 3 ट्रायड थे? दो तो ये आपने पढ़े हैं, देखो एक तो ये दो, एक तो ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये रहा, ठीक है। तो तीनों इसमें लिख रखे हैं। कौन कौन से? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम पहला ट्रायड, कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बेरियम दूसरा ट्रायड, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन तीसरा ट्रायड। तो डोबेराइनर साइंटिस्ट सिर्फ 3 ही ग्रुप बना पाया, सिर्फ 3 ही ट्रायड बना पाया। Hence, this system of classification into triads was not found to be useful. क्योंकि डोबेराइनर ज्यादा ट्रायड बना नहीं पाया, सिर्फ 3 ट्रायड बना पाया, इसलिए ये कह सकते हैं कि ये जो क्लासिफिकेशन का तरीका था ये फेल हो गया, क्योंकि भविष्य में, फ्यूचर में तो और भी एलिमेंट्स डिस्कवर हुए और फिर ट्रायड वैसे भी बन नहीं सकते थे सबके ट्रायड। तो ये ये, ये तरीका, ये पीरियोडिक टेबल बनाने का या क्लासिफिकेशन करने का तरीका यहाँ पर थोड़ा फेल हो गया, लेकिन इसने प्रयास तो किया, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा इसके जीवन के बारे में इन, लिखा हुआ है, ये भी हम पढ़ लेते हैं। चलो, तो इसका पूरा नाम क्या है? जॉन वोल्फगैंग डोबराइनर। इसका जन्म हुआ था 1780 में और इसकी मृत्यु हुई 1849 में, है ना। तो 49 प्लस 20, 69, ऑलमोस्ट 69 साल ये, 69 ईयर ये अपना जीवन जिया। तो ये इसकी तस्वीर है।
John Wolfgang Dobereiner studied as a pharmacist in Munchberg in Germany. तो इसने क्या किया, फार्मासिस्ट की पढ़ाई करी, कहाँ पर, जर्मनी के अंदर मंचबर्ग में। And then studied chemistry at Strasbourg, फिर इसने केमिस्ट्री पढ़ी स्ट्रासबर्ग में। Eventually he became a professor of chemistry and pharmacy at the University of Jena. फिर ये जेना यूनिवर्सिटी के अंदर केमिस्ट्री और फार्मेसी का प्रोफेसर बन गया। Dobereiner made the first observations on platinum as a catalyst and discovered similar triads of elements which led to the development of the periodic table of elements. Dobereiner ने क्या किया, प्लेटिनम को थोड़ा स्टडी किया। प्लेटिनम क्या होता है, कैटलिस्ट होता है। मैं आने वाले फ्यूचर में, आने वाले वीडियोस में आपको और पढ़ाऊंगा कि कैटलिस्ट क्या होता है। कैटलिस्ट ना ऐसे केमिकल होते हैं, काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है ये कैटलिस्ट। चलो मैं इसको अंडरलाइन भी कर देता हूँ थोड़ा सा। कैटलिस्ट क्या है, ऐसे केमिकल होते हैं जो किसी केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप कर देते हैं, किसी केमिकल रिएक्शन की स्पीड बढ़ा देते हैं, उसको बोलते हैं कैटलिस्ट। तो प्लेटिनम क्या है, एक काफी इंपॉर्टेंट कैटलिस्ट है। ये कई सारी रिएक्शनों को ना स्पीड बढ़ा देता है उनकी, तो वहां इसको यूज करते हैं प्लेटिनम। तो इसने प्लेटिनम को थोड़ा स्टडी किया, फिर इसने क्या किए, एलिमेंट्स के ट्रायड बनाए। तो फिर यहीं से क्या हुआ, पीरियोडिक टेबल बनाने का जन्म हुआ एक तरह से। क्योंकि देखो पहले इसने ट्रायड बनाए, फिर अगला साइंटिस्ट हम पढ़ेंगे उसने कुछ बनाया, फिर कुछ बनाया, फिर फाइनली हमारा मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बन गया, जिसको आज आप भी स्टडी करते हो, मैं भी स्टडी करता हूँ और काफी सारे साइंटिस्ट स्टडी करते हैं। तो ये था साइंटिस्ट जॉन वोल्फगैंग डोबेराइनर और ये था टॉपिक Dobereiner's Triads. तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जरूर इस टॉपिक को अपनी एनसीईआरटी की बुक से पढ़ना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, stay healthy, stay joyful and all the best to you.